हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube technology channel mister bot. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपने windows 10 के अंदर हिडन पावर प्लान मोड्स को कैसे अनलॉक करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, इन प्लान्स का यूज़ करके जो है आप अपने कंप्यूटर को पहले के मुकाबले और भी अच्छा यूज़ कर पाएंगे और आपके कंप्यूटर या लैपटॉप की परफॉर्मेंस भी पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कि इसके लिए हमें क्या क्या प्रोसेस को यूज़ करना है। तो सबसे पहला स्टेप है फ्रेंड्स कि यहाँ पे जो है आपको जाना है और कंसोल को ओपन करना है, कमांड प्रॉम्प्ट को रन एज एडमिन करके, ठीक है, इसको आपको रन कर देना है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये चेक करना है कि आपके कंप्यूटर में करंट टाइम में कौन कौन से पावर प्लान क्रिएट हो रखे हैं और कौन सा प्लान आपके सिस्टम में एक्टिव है। तो इसके लिए कमांड है फ्रेंड्स यहाँ पे पावर CFG, ठीक है, और आपको यहाँ पे लिस्ट कर देना है। इससे जो है आपके कंप्यूटर के पावर प्लान्स की लिस्ट जो है आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मेरे कंप्यूटर में अभी फ़िलहाल एक ही पावर प्लान है जिसका नाम है बैलेंस्ड और यही प्लान जो है अभी एक्टिव है। स्टार आ रहा है, इसका मतलब ये एक्टिव है। अब मेरे को क्या करना है फ्रेंड्स, इसके अंदर एक नया पावर प्लान जो है क्रिएट करना है। तो कैसे करना है, तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन मिल जाते हैं। एक तो आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल में जाएंगे, ठीक है, और कंट्रोल पैनल में जाने के बाद आपको यहाँ पे पावर ऑप्शंस का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको क्रिएट अ प्लान का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना फ्रेंड्स ये आपका मैन्युअली क्रिएट कर सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। कोई भी बाय डिफ़ॉल्ट सिस्टम प्रॉपर्टीज़ और जो फीचर्स वगैरह होते हैं उसके अंदर बेस्ट सेटिंग्स जो है यहाँ पे नहीं मिलती है। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के हिसाब से, लेकिन हम बाय डिफ़ॉल्ट प्लान जो है उठाएंगे अपने कंप्यूटर से। तो चलिए सबसे पहले हम जो है यहाँ से एक प्लान उठाते हैं जिसका नाम है पावर सेविंग मोड। तो ये देखिए आपको ये कमांड जो है एग्जीक्यूट कर देनी है। ये जो कमांड्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सारी की सारी कमांड्स जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको कर देना है एंटर। तो एंटर करते ही देखिए कमांड जो है एग्जीक्यूट हो गई है और आप यहाँ पे देखिए आपको एक नया प्लान जो है देखने को मिल जाएगा। इसे मैं बैक करता हूँ और दोबारा से जो है पावर ऑप्शंस पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए अब ये रिफ्रेश हो जाएगा, पावर सेविंग मोड जो है यहाँ पे अब आ चुका है। अगर आप सभी लैपटॉप वगैरह यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा जो है आपको इस मोड के अंदर देखने को मिलने का। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि आपके लैपटॉप की बैटरी जो है कम यूज़ होगी और ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेकिन इस मोड में आप सभी नॉर्मल काम वगैरह कर सकते हैं, जैसे ऑफिस के नॉर्मल काम वगैरह कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि हाई परफॉर्मेंस मोड को कैसे एक्टिव करना है। हाई परफॉर्मेंस मोड को एक्टिवेट करने के लिए वापस से आपको कंसोल में जाना है और यहाँ पे आपको इस कमांड को एग्जीक्यूट कर देना है, ठीक है, और कर देना है आपको एंटर। तो देखिए जैसे मैंने इसको एंटर किया तो यहाँ पे जो है मेरे को नया प्लान देखने को मिल जाएगा हाई परफॉर्मेंस मोड का।
अगर आप यहाँ से भी चाहे तो कंसोल से भी चेक कर सकते हैं लिस्ट कमांड का यूज़ करके, पावर CFG list. तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे प्लान्स की लिस्ट जो है यहाँ पे शो हो जाएगी। अभी मेरे केस में हाई परफॉर्मेंस मोड जो है एक्टिव है, इसको जो है अभी फ़िलहाल मैं करंट में यूज़ कर रहा हूँ। तो इस प्लान का यूज़ जो है आप कर सकते हैं अगर आप सभी अपने कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करना चाहते हैं। ये लगभग जो है सभी कंप्यूटर में ये वाला प्लान जो है काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। लेकिन ध्यान रखना फ्रेंड्स कि इस मोड को जो है बैटरी पे ज़्यादा यूज़ मत करना, नहीं तो आपके लैपटॉप की बैटरी को ये ख़राब भी कर सकता है। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कि अब ultimate performance mode को कैसे अनलॉक करना है। ultimate performance mode को एक्टिवेट करने के लिए आपको सिंपली इस कमांड को यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है जैसे आप इस कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे तो आपके सामने ultimate performance mode जो है अनलॉक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे दिखा रहा है not supported. क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स मैंने इस प्लान को पहले ही क्रिएट कर लिया था और इसको डिलीट कर दिया था आप सभी को वीडियो में बताने के लिए। अगर आप सभी को ये एरर आएगा तब आप इसको कैसे फिक्स करेंगे? ऐसे में आपका इसी कमांड से जो है काम हो जाएगा। अगर एरर आएगा तो अब आप कैसे फिक्स करेंगे इस चीज़ को जान लेते हैं। अगर आप सभी को अपने कंप्यूटर में ये वाला एरर देखने को मिलता है not supported, तब आपको क्या करना है? तब आपको फ्रेंड्स इस कमांड को एग्जीक्यूट कर देना है। ये कमांड क्या करेगी फ्रेंड्स, इसी कमांड का जो है एक डुप्लीकेट स्कीम जो है क्रिएट कर देगी। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको एग्जीक्यूट कर देना है। तो यहाँ पे देखिए power scheme ultimate performance mode जो है यहाँ पे आ गया है। तो चलिए अब इसकी एक बार जो है लिस्ट जो है चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ultimate performance mode आपके कंप्यूटर में आ चुका है। अब इसको एक्टिव कैसे करना है, तो यहाँ पे देखिए इसका एक बार मैं बैक कर लेता हूँ और वापस से पावर ऑप्शंस पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ultimate performance mode आ चुका है। इसको आपको सिलेक्ट कर देना है और ये प्लान जो है आपके कंप्यूटर में एक्टिवेट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस प्लान को एक्टिवेट करने के बाद आपके कंप्यूटर की परफॉर्मेंस काफ़ी हाई एंड चल जाएगी। इतना याद रखना फ्रेंड्स कि इस मोड को हर कंप्यूटर में अप्लाई ना करना। अगर आपके कंप्यूटर में ये वाला प्लान अगर अच्छे से वर्क कर रहा है तब तो आप चलाइए, नहीं तो अगर आपका कंप्यूटर एकदम लो एंड पीसी है तब आपके कंप्यूटर में जो है फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम कर सकता है। ऐसा मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप हाई परफॉर्मेंस मोड को ही यूज़ कीजिए। अगर आपके कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन अच्छी है, अच्छा प्रोसेसर है, अच्छा हार्डवेयर है, तो फ्रेंड्स आप इस प्लान का यूज़ कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आप सभी को वीडियो जो है जरूर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, या तो मेरे को डायरेक्टली इंस्टाग्राम, ट्विटर या फेसबुक पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। वहाँ पे मेरा यूज़र नेम है ऑफिशियल Mr Bot और मेरे को वहाँ पे फॉलो भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।